पिछले topic में हमने बात करी थी कंपाउंड्स के क्लासिफिकेशन के बारे में, जहां पे हमने कई सारे जो वर्ड्स आते हैं इससे रिलेटेड उनकी बात करी थी, जिसमें कुछ मेन वर्ड्स को ध्यान करें तो हमने सीखा था कि Hydrocarbons क्या होते हैं, फिर हमने सीखा था कि एल्केन्स, एल्कीन्स और एल्काइंस क्या होते हैं, और फाइनली हमने ये भी सीखा था कि चेन, ब्रांच्ड और रिंग कंपाउंड्स क्या होते हैं। तो अगर आपने इस topic को नहीं किया है तो इसका लिंक आ रहा है इस वक्त ऊपर, इसको पहले कर लीजिए क्योंकि ये चैप्टर का एक बेस बनाता है, फाउंडेशन बनाता है। अब चलते हैं अपने इस सेशन के topic जिसके notes हैं ये। इसको स्टार्ट करें तो topic का नेम है Nomenclature of Carbon Compounds. यहाँ पे एक वर्ड सीखेंगे nomenclature. It is basically a system of naming used in a particular field. किसी भी एक फील्ड के अंदर जो एक सिस्टम होता है जिससे हम अलग-अलग चीज़ों को नेम करते हैं, नामकरण करते हैं उनका, उसको कहा जाता है Nomenclature. इसी चीज़ को जब हम कार्बन के कंपाउंड्स के रिलेशन में करते हैं तो उसको कहा जाता है Nomenclature of Carbon Compounds. तो इसको डिफाइन कैसे कर सकते हैं? System of naming used in the field of carbon compounds. यही वो चीज़ है जो हम इस पूरे topic में सीखेंगे। अलग-अलग कार्बन के कंपाउंड्स लेंगे और देखेंगे कि उनको नेम कैसे किया जाता है। बात को शुरू करें उससे पहले ये भी जान लो कि दो तरह की नेमिंग पॉसिबल होती है, एक ही तरह की नहीं। एक होती है वो नेमिंग जो होती है एक सर्टेन रूल्स पे बेस्ड, जिसको कहा जाता है IUPAC naming, जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा करी जाती है, which is the International Union of Pure and Applied Chemistry. Basically एक ऑर्गेनाइजेशन है जो अलग-अलग कंपाउंड्स के जो नेम है उनको देती है। फिर इसके बाद दूसरी जो नेमिंग होती है उसको कहा जाता है कॉमन नेम्स। ये IUPAC naming से बिल्कुल ऑपोजिट है, इसमें कोई भी सेट ऑफ रूल्स नहीं होते। इन दोनों नेमिंग का पर्पस समझें तो कॉमन नेम्स इसलिए इस्तेमाल होते हैं ताकि हम अपनी डे टू डे लाइफ में उसे इस्तेमाल कर सकें। जैसे कि एच टू ओ की बात करें तो उसका कॉमन नेम क्या है? वाटर। जबकि उसका जो केमिकल नेम है वो वाटर नहीं है, वो है हाइड्रोजन ऑक्साइड। अब ये जो केमिकल नेम है ये साइंटिस्ट के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। तो दोनों ही नेमिंग्स का अपना अपना रोल है, लेकिन इस topic के अंदर हम स्पेसिफिकली IUPAC naming, IUPAC naming की ही बात सीखेंगे। अब नेमिंग को हम करना स्टार्ट करें उससे पहले हम पिछले topic में जाते हैं और वहाँ पे जो हमने कंपाउंड्स देखे थे उनको देखते हैं। एल्केन्स में हमने देखा था एक कार्बन का कंपाउंड सी एच फोर, फिर दो कार्बन के केस में कौन सा था? सी टू एच सिक्स। ऐसे ही एल्कीन्स में पहला कंपाउंड कौन सा था? सी टू एच फोर, और एल्काइंस में था सी टू एच टू। ये तो शुरुआत के कंपाउंड्स हो गए। अब इन्हीं में अगर हम और कंपाउंड्स के बारे में सोचें कि इनके आगे और ऐसे कौन से कंपाउंड्स हैं जो आएंगे, तो उसके लिए एक छोटी सी ट्रिक सीखो यहाँ पे। जब हम एल्केन्स के केस में सी एच फोर से जाते हैं सी टू एच सिक्स की तरफ, तो वहाँ पे कितने एटम्स का चेंज होता है? एक कार्बन ऐड होता है और दो hydrogen, which means C H two group वो ग्रुप है जो एक कंपाउंड से नेक्स्ट कंपाउंड पे जब हम जाएंगे तो वो ऐड हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल सी टू एच सिक्स के बाद नेक्स्ट कंपाउंड कौन सा होगा? सी एच टू ऐड कर दो इसमें, यानी कि सी थ्री एच एट। ऐसे ही इससे आगे भी जा सकते हो, C four H ten, C five H twelve. हर बार सी एच टू ऐड करते जाओ।
यही सेम चीज़ एल्कीन्स में भी ट्रू है और एल्काइंस में भी। एल्कीन्स में नेक्स्ट कंपाउंड कौन सा हो जाएगा? सी थ्री एच सिक्स और एल्काइंस में क्या हो जाएगा? सी थ्री एच फोर। तो एक छोटी सी ट्रिक है, बढ़िया ट्रिक है। एक कंपाउंड से नेक्स्ट कंपाउंड पे जाने के लिए C H two group add करते जाओ। इसी ट्रिक का एक डाउनसाइड भी है, लेकिन एक कंपाउंड से नेक्स्ट कंपाउंड पे ही जाना सिखाती है ये। हम सीधा किसी आगे के कंपाउंड पे जंप नहीं कर सकते। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपसे पूछूं कि एल्केन्स में सातवां एल्केन कौन सा है या फिर एल्कीन्स में वो एल्केन कौन सा है जिसमें बारह कार्बन एटम आते हैं, तो उसमें डिफिकल्टी होगी, आपको एक एक करके जाना पड़ेगा। इसी चीज़ को आसानी से करने का भी एक तरीका है और वो है इन तीनों ही कैटेगरीज का GENERAL FORMULA निकालना। काम ये हम यहीं पे सीख सकते हैं। अगर हम एल्कीन्स के दो कंपाउंड्स देखें तो हम वहाँ पे एक पैटर्न देखते हैं। कार्बन के जितने एटम्स हैं उसको अगर हम डबल करें तो हमें हाइड्रोजन के एटम्स मिल जाते हैं, विच मीन्स कि एल्कीन्स का GENERAL FORMULA क्या हो गया? C N H two N. Now this is interesting. अब मैं आपसे सीधा कहूँ कि वो वाला एल्कीन बताओ जिसमें दस कार्बन एटम है, तो वो क्या हो जाएगा? सी टेन एच ट्वेंटी। या जिसमें पंद्रह कार्बन है तो सी फिफ्टीन एच थर्टी। ये तो बात हुई एल्कीन्स की। अब सवाल ये आता है कि एल्केन्स में भी ये होगा क्या? एल्केन्स में भी ये होता है। वहाँ पे अगर हम ध्यान दें तो कार्बन के एटम्स को अगर हम पहले करें डबल और फिर उसमें टू ऐड कर दें, जैसे कि सी टू एच सिक्स में टू टू ज़ा फोर प्लस टू सिक्स हो गया, या सी थ्री एच एट में थ्री टू ज़ा सिक्स प्लस टू एट हो गया। यानी कि GENERAL FORMULA यहाँ क्या हो गया? C N H two N plus two. तो यहाँ पे भी अगर हम दस कार्बन वाला एल्केन निकालें तो वो क्या आएगा? सी टेन और एच कितना, पहले डबल करो ट्वेंटी और दो ऐड कर दो, यानी कि ट्वेंटी टू। पंद्रह कार्बन का निकालना है तो सी फिफ्टीन एच फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी प्लस टू थर्टी टू। easy तरीका है। लास्टली अगर हम एल्काइंस में भी ये चीज़ ढूंढें तो वहाँ पे भी ये पैटर्न एग्जिस्ट करता है। कार्बन के जितने एटम्स हैं उसको पहले करो डबल, सी थ्री एच फोर में देखें तो पहले करा डबल, थ्री टू ज़ा सिक्स, फिर उसमें से टू माइनस कर दो, सिक्स माइनस टू फोर, यानी कि GENERAL FORMULA यहाँ पे हो गया C N H two N minus two. Again इस ग्रुप में भी दस कार्बन एटम वाला एल्काइन निकालें तो वो कितना हो जाएगा? सी टेन और एच टेन टू ज़ा ट्वेंटी माइनस टू एटीन, सी टेन एच एटीन। ये हमने सीख लिया एल्केन्स, एल्कीन्स और एल्काइंस में आता GENERAL FORMULA। बिना देखे इसको बोल के देखो, एल्केन्स में क्या है? C N H two N plus two, alkenes में सी एन एच टू एन और एल्काइंस में C N H two N minus two. इन अलग-अलग तरह के Hydrocarbons को आइडेंटिफाई कर लेने के बाद अब इनकी IUPAC Naming करने के लिए हम रेडी हैं।
तो बात को हम शुरू करें, उसके लिए एक एग्जाम्पल कंपाउंड ले लेते हैं सी फोर एच सिक्स। इसकी IUPAC Naming करते हैं। अब सबसे पहली बात ये समझो कि किसी भी कंपाउंड की नेमिंग जब करी जाएगी तो उसके नेम में दो हिस्से होंगे, एक होगा प्रीफिक्स जो उसके स्टार्ट में लगेगा और एक होगा सफिक्स जो उसके एंड में लगेगा। प्रीफिक्स का टेबल कुछ इस प्रकार से होगा जो बेसिकली ये दिखाएगा कि उस कंपाउंड में कितने कार्बन के एटम्स हैं। फॉर एग्जाम्पल इस कंपाउंड में क्योंकि चार कार्बन के एटम हैं तो यहाँ पे प्रीफिक्स क्या हो जाएगा, फोर के लिए है ब्यूट, बी यू टी। इसके बाद कंपाउंड के नेम का दूसरा हिस्सा आएगा उसके सफिक्स से, जो ये दिखाएगा कि वो कंपाउंड एक एल्केन है, एल्कीन है या फिर एल्काइन है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम कार्बन के एटम्स को देखें तो फोर टू ज़ा एट, और इसमें से जब हम टू माइनस करेंगे तब हमें मिलेंगे हाइड्रोजन के नंबर ऑफ एटम्स यानी कि सिक्स, विच मीन्स कि ये कौन सा हाइड्रोकार्बन हो गया, ये हो गया एल्काइन। तो सफिक्स यहाँ पे यूज़ क्या होगा, वाई एन ई। अब इस कंपाउंड का नेम हमें पता है but plus yne gives butyne. बिल्कुल इसी तरह से आप किसी भी कंपाउंड का नेमिंग यहाँ पे कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप सी एच फोर कंपाउंड को अगर लें तो उसमें एक कार्बन का एटम है तो वहाँ पे क्या हो गया प्रीफिक्स मीथ, और क्योंकि वो एक एल्केन है तो सफिक्स हो गया एन, तो ओवरऑल नेम इसका हो गया मीथेन। ऐसे ही आप इस कंपाउंड को लेते हैं तो यहाँ पे क्योंकि कार्बन के नंबर ऑफ एटम्स है थ्री तो प्रीफिक्स हो गया प्रॉप, और क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन के नंबर ऑफ एटम्स कार्बन से डबल हैं तो यहाँ पे सफिक्स आ गया ई एन ई, यानी कि नेम इसका हो गया प्रोपीन। यहाँ पे एक फाइनल बात और समझो कि प्रीफिक्स का जो यहाँ पे नेम्स हैं वो सिर्फ चार कार्बन के एटम्स के लिए नहीं होते, उसका एक पूरा नंबरिंग है टेन कार्बन एटम्स तक के लिए। फॉर एग्जाम्पल फाइव के लिए ये हो गया पेंट, सिक्स के लिए हो गया हेक्स, सेवन के लिए हो गया हेप्ट, बोल के देख लो तभी याद होंगे। एट के लिए हो गया ऑक्ट, नाइन के लिए हो गया नॉन, एन ओ एन, और टेन के लिए हो गया डेक। अब इन्हीं से रिलेटेड कुछ एग्जाम्पल्स करके देखते हैं। सी सेवन एच फोर्टीन अगर हमारा कंपाउंड है तो इसका नेम क्या हो जाएगा, प्रीफिक्स हो गया हेप्ट और सफिक्स हो गया ईन, यानी कि हेप्टीन। नेक्स्ट वाला आप करके देखो सी फाइव एच ट्वेल्व का बताओ आंसर निकाल के कि क्या आएगा इसका IUPAC Name. ऐसे ही फिर बताओ सी एट एच सिक्सटीन का, फिर नेक्स्ट बताओ सी एट एच फोर्टीन का, और फाइनली बताओ सी एट एच एटीन का। इन सब के IUPAC Name के आंसर्स आप बताइए कमेंट के सेक्शन में। इस तरह से हम ये सीख लेते हैं कि अलग-अलग तरह के एल्केन्स, एल्कीन्स और एल्काइंस की IUPAC Naming कैसे करी जाती है। ये वो पॉइंट आ जाता है जहाँ पे आप पाँच से दस मिनट का ब्रेक बिल्कुल ले सकते हैं। अब हम बात करेंगे Functional Groups के बारे में। डिफाइन करें इनको तो these are atoms और a group of atoms that take place of a hydrogen atom in a hydrocarbon. किसी भी एक हाइड्रोकार्बन में कोई भी एक एटम या फिर ग्रुप ऑफ एटम जो एक हाइड्रोजन एटम की जगह ले ले, उसको कहा जाता है Functional Group.
एग्जाम्पल से देखें इसको तो अगर सी एच फोर एक हाइड्रोकार्बन है तो इसमें जब हम एक हाइड्रोजन एटम हटा देंगे और उसकी जगह कोई और ग्रुप ऐड हो जाएगा, जैसे कि सी एल का ऐड हो जाना या फिर ओ एच का ऐड हो जाना या फिर सी ओ ओ एच का ऐड हो जाना या फिर कुछ और, ये सभी एग्जाम्पल्स हैं Functional Groups के। इनमें से कोई भी फंक्शनल ग्रुप जब ऐड हो जाएगा तो वो कंपाउंड अपने आप में वहाँ पे चेंज हो जाएगा। ये पूरा एडिशन करते क्यों हैं? इस फंक्शनल ग्रुप के एडिशन से जो हमारा इनिशियल हाइड्रोकार्बन है उसमें नई प्रॉपर्टीज़ आ जाती हैं। प्रॉपर्टीज़ ऐसी होती हैं जिससे अब उस कंपाउंड की रियल लाइफ में कई सारी एप्लीकेशंस पॉसिबल होती हैं। फंक्शनल ग्रुप की लिस्ट को अब स्टार्ट करें तो सबको एक एक करके यहाँ पे करेंगे। सबसे पहला फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे आता है एक ऐसा ग्रुप जो इस्तेमाल होता है नॉन फ्लेमेबल सॉल्वेंट्स के एरिया में। जैसा कि नाम बताता है, एक ऐसा सॉल्वेंट जिसमें आग नहीं लग सकती आसानी से। एग्जाम्पल की बात करें तो इन्हेलर जो होते हैं उसके अंदर एक पार्ट होता है जिसमें ड्रग को मिक्स किया जाता है ताकि वो ड्रग पेशेंट की बॉडी में आसानी से फैल जाए और मिक्स उसे सॉल्वेंट के अंदर ही किया जाता है। तो फंक्शनल ग्रुप का नाम देखें तो वो है HALOGENS. फॉर्मूला की बात करें तो यहाँ पे कोई भी हेलोजन वाला ग्रुप का एलिमेंट आ सकता है, for example chlorine, bromine, iodine. अब इस फंक्शनल ग्रुप से रिलेटेड कंपाउंड बनाए यहाँ पे, तो सबसे पहले ले लेंगे एक एल्केन, लेट से सी एच फोर, और बिल्कुल पहले की तरह यहाँ पे एक हाइड्रोजन हटाएंगे और उसकी जगह इस बार हमारा हेलोजन आ जाएगा, लेट से क्लोरीन या फिर ब्रोमीन है तो बी आर या फिर आयोडीन है तो आई। तो ये हर एक कंपाउंड जो बना यहाँ पे, ये इसी फंक्शनल ग्रुप से रिलेटेड कंपाउंड हो जाता है। इसी कंपाउंड को मिनिमाइज करके भी बोल सकते हैं, छोटा करके क्या हो जाएगा C S three C L. और फाइनली बात करें तो इसका नेम हमें पता होना चाहिए और नेम के लिए हमें हेलोजन्स का IUPAC name पता होना चाहिए। तो क्लोरीन का IUPAC name होता है क्लोरो, ऐसे ही ब्रोमीन का क्या हो जाएगा ब्रोमो और आयोडीन का आयोडो। ये तीनों नेम्स आपको पता होना चाहिए। अब नेमिंग कर सकते हैं। सबसे पहले आएगा IUPAC name HALOGENS का, यानी कि सी एल के केस में क्लोरो, और फिर आएगा एल्केन का नेम जो कि था इस केस में मीथेन। तो यहाँ पे नेम हो जाएगा इस कंपाउंड का क्लोरोमीथेन। एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आप भी करके देखो। आपका कंपाउंड बनता है सी टू एच सिक्स से और कंपाउंड आपका है C two H five B R. इसका नेम बताओ क्या होगा। ये हो जाती है बात पहले फंक्शनल ग्रुप से रिलेटेड, और बिल्कुल इसी तरह से हम बाकी के फंक्शनल ग्रुप्स भी सीखेंगे। नेक्स्ट जो हमारा फंक्शनल ग्रुप आता है उसका रियल लाइफ एप्लीकेशन है ऑल्टरनेट फ्यूल के फॉर्म में, यानी कि एक ईंधन की तरह इस्तेमाल हो सकता है। नाम इस फंक्शनल ग्रुप का है Alcohols और फॉर्मूला इसका होता है सिंगल बॉन्ड ओ एच, जिसको हम एक्सपेंडेड फॉर्म में अगर दिखाएं तो कुछ इस प्रकार से देख सकते हैं। पहले एक सिंगल बॉन्ड, फिर ओ और फिर एक सिंगल बॉन्ड और फिर एच। फिर बिल्कुल पिछली बार की तरह इसका कंपाउंड अगर बनाएं एक एल्केन से, तो सी एच फोर अगर हमारा स्टार्टिंग एल्केन है तो बिल्कुल पिछली बार की तरह वहाँ से एक हाइड्रोजन हटेगा और उसकी जगह आ जाएगा ओ एच। तो कंपाउंड हमारा बन गया सी एच थ्री ओ एच।
नेमिंग इस बार थोड़ी डिफरेंट होती है। पहले नेम आता है यहाँ पे आपका एल्केन का, यानी कि मीथेन, फिर उसमें से हट जाता है last letter which is E, और देन उसमें ऐड होता है इसी फंक्शनल ग्रुप का IUPAC name. अल्कोहल का IUPAC name होता है ओ एल, ऑल। तो यहाँ पे ऑल जब ऐड कर देंगे तो हमारा पूरा नेम क्या हो गया, मीथानॉल। अब आपको अगर कंपाउंड दें सी टू एच सिक्स, तो इससे अल्कोहल क्या बनेगा, C two H five O H. इसकी नेमिंग आप करके देखो, आंसर आप अपना चेक कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से। दो Functional Groups की बात हमने कर ली है। नेक्स्ट जो हमारा फंक्शनल ग्रुप आता है वो इस्तेमाल होता है एडहेसिव्स के एरिया में, यानी कि डेली लाइफ में जो चिपकाने के अलग अलग एरियाज हैं, चाहे वो हल्की चीज़ें चिपकानी हो या फिर स्ट्रॉन्ग चीज़ें चिपकानी हो, उसके एरिया में। फंक्शनल ग्रुप का नाम यहाँ पे होता है Ketones और फॉर्मूला इसका होता है single bond single bond C O. Expand इसको कर दिया जाए तो ये कुछ ऐसा दिखाई देता है। कंपाउंड इसका बना के देखें तो इस बार सी एच फोर यानी कि मीथेन से काम नहीं चलेगा। कारण इसका ये है कि यहाँ पे जो हमें फंक्शनल ग्रुप ऐड करना है उसमें जो कार्बन एटम है उसके पास दो सिंगल बॉन्ड है, विच मीन्स कि इसके दोनों तरफ यहाँ पे ग्रुप्स ऐड होने चाहिए। तो इसके लिए हमारा इनिशियल कंपाउंड यहाँ पे होगा ईथेन यानी कि सी टू एच सिक्स, और ब्रेकिंग इस बार हाइड्रोजन एटम की नहीं होगी, इस बार ये कंपाउंड ब्रेक होगा बीच में से। ये चीज़ ध्यान रखना यहाँ पे Ketones के केस में, हमेशा ब्रेकिंग बीच में से ही होती है। इसके बाद यहाँ पे बीच में हम ऐड कर सकते हैं हमारे ग्रुप को, जो कि हो जाएगा कुछ इस प्रकार से। शॉर्ट में इसको क्या बोल सकते हैं, C H three C O C H three. हमेशा ऐसे ही बोलेंगे इसको, पहले एक तरफ का ग्रुप, फिर सी ओ, फिर दूसरी तरफ का ग्रुप। नेमिंग की बात करें तो जैसे हमने पिछले फंक्शनल ग्रुप के केस में नेमिंग करी थी वैसा ही सिस्टम चलेगा बाकी के सारे Functional Groups में, इसमें भी। तो सबसे पहले हम एल्केन का नाम लिखेंगे। यहाँ पे दो कार्बन की एल्केन नहीं है, यहाँ पे, यहाँ पे है तीन कार्बन यानी कि प्रोपेन। फिर उसमें से क्या करते थे हम, माइनस कर देते थे ई और फिर ऐड कर देते थे IUPAC name of the functional group, यानी कि इस केस में ओ एन ई, ओन। तो ओवरऑल नाम यहाँ पे हो जाएगा प्रोपानोन। आपके लिए प्रैक्टिस का क्वेश्चन जो है वो है कुछ इस प्रकार से। इसकी नेमिंग आप करके देखो, टोटल कार्बन एटम्स इसमें कितने हैं, चार हैं, उसके अकॉर्डिंग ही नेमिंग करना। आंसर आप अपना चेक कर सकते हो डिस्क्रिप्शन से। अब जो नेक्स्ट हमारा फंक्शनल ग्रुप आता है वो यूज़ होता है बायोलॉजिकल स्पेसिमेन के प्रिजर्वेशन के एरिया में। इनको आपने अपनी biology की लैब के अंदर देखा होगा, अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिजम्स, चिपकली हो गई, स्कॉर्पियन हो गए, फ्रॉग्स हो गए, इनको जहाँ पे प्रिजर्व करने की बात आती है, यानी कि ये समय के साथ ख़राब ना हुए, तो उसको एक सॉल्यूशन के अंदर रखा जाता है। वो सॉल्यूशन हमारे नेक्स्ट फंक्शनल ग्रुप के द्वारा ही बनता है। नाम इस ग्रुप का होता है एल्डिहाइड और फॉर्मूला इसका होता है सिंगल बॉन्ड सी एच ओ, जहाँ पे एक कार्बन का एटम अटैच्ड होता है एक हाइड्रोजन से और एक ऑक्सीजन के एटम से।
अब इससे रिलेटेड कंपाउंड बनाने की बात करें तो क्योंकि इस बार कार्बन जो हमें अटैच करना है इस फंक्शनल ग्रुप के द्वारा, उसमें एक सिंगल बॉन्ड ही है जो वहाँ पे फ्री है, तो हम यहाँ पे जो एल्केन लेंगे वो सी एच फोर हो सकता है या नहीं? हो सकता है। इसको अगर हम करें तो मीथेन अगर यहाँ पे लेंगे तो सबसे पहले उसमें क्या हट जाएगा? हाइड्रोजन हट जाएगा और उसकी जगह आ जाएगा सी एच ओ। ये बन जाएगा हमारा compound C H three C H O. Naming इसकी बिल्कुल पहले की तरह ही होगी। यहाँ पे एल्केन कौन सा है? ईथेन, क्योंकि दो कार्बन के एटम्स हैं तो ईथेन, फिर उसमें से लास्ट लेटर हट जाएगा ई, और यहाँ पे अब ऐड होगा IUPAC name of this functional group. Aldehydes के केस में जो कि होता है ए एल, तो यहाँ पे ए एल जुड़ जाएगा नेम में, तो ओवरऑल नेम यहाँ पे हो गया ईथानल। ये तो हो गई हमारे एग्जाम्पल के बाद। अब एक प्रैक्टिस क्वेश्चन आप भी सॉल्व करके देखिए। सी थ्री एच एट आपका एल्केन है, इससे एल्डिहाइड क्या बनेगा? C three H seven C H O. इसका नेम सोच के बताओ कि क्या होगा। आंसर आप डिस्क्रिप्शन के अंदर चेक कर सकते हैं। ये हो जाती है बात एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप के बारे में। अब बात करेंगे पांचवें और आखिरी फंक्शनल ग्रुप के बारे में। ये एक ऐसा फंक्शनल ग्रुप है जिसका यूज़ है एंटी बैक्टीरिया के फॉर्म में, यानी कि इसका नेचर होता है कि ये बैक्टीरिया को दूर रखने की काबिलियत रखता है। यही कारण भी है कि ये फूड प्रेजर्वेशन के एरिया में एक बड़े लेवल पे इस्तेमाल किया जाता है। जितने भी अलग-अलग तरह के अचार आपने देखे हैं उसको प्रिजर्व करने के लिए उसमें एक लिक्विड को यूज़ किया जाता है। वो जो कंपाउंड है वो इसी फंक्शनल ग्रुप के थ्रू बनता है। नाम इस फंक्शनल ग्रुप का होता है कार्बोक्सिलिक एसिड और फॉर्मूला इसका होता है सिंगल बॉन्ड सी ओ ओ एच, जिसमें बेसिकली एक कार्बन का एटम है और वो एक ऑक्सीजन के एटम से लिंक्ड है पहले तो डबल बॉन्ड से, और फिर लिंक्ड वो है एक ओ एच के ग्रुप से। तो यहाँ पे जो फ्री बॉन्ड है वो कार्बन के साथ एक अकेला सिंगल बॉन्ड है जो अटैच होना है एल्केन के साथ। दिस मीन्स कि अगेन जो हम एल्केन लेंगे वो मीथेन हो सकता है। तो इसमें से हमने एक हाइड्रोजन एटम हटाया और यहाँ पे जोड़ दिया फंक्शनल ग्रुप। कंपाउंड ये बन गया C H three C O O H. Name इसका अगेन आप सोच सकते हैं। यहाँ पे कितने कार्बन एटम्स हैं? दो हैं, तो बेसिक चेन यहाँ पे हो गई इथेन, फिर उसमें से हट गया ई और यहाँ पे ऐड होगा कार्बोक्सिलिक एसिड का IUPAC Naming. ये होता है ओ आई सी एसिड, यानी कि ओइक एसिड। तो नेम ये हो गया इथानोइक एसिड। ये हो गया हमारा एग्जाम्पल। अब आपका प्रैक्टिस क्वेश्चन है ये, C three H eight compound में अगर एक कार्बोक्सिलिक एसिड ऐड हो जाएगा तो जो कंपाउंड बनेगा उसका नेम क्या होगा। इसी के साथ कंप्लीट हो जाती है बात हमारी इस टॉपिक के ऊपर। ये जो टॉपिक हमने किया है इसकी दो notes की शीट है। पहली शीट है ये और दूसरी शीट है कुछ इस प्रकार से। इनको आप डाउनलोड करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन से कर सकते हैं। अगले एपिसोड में हम मिलेंगे इसी चैप्टर के नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।